नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। तो जिस आईपीओ का हमें इंतजार था वो अभी आ चुका है, Zomato Limited का आईपीओ। तो जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम आईपीओ से रिलेटेड जानकारी को देख लेते हैं जो मार्केट में अभी उपलब्ध हुई हैं। तो सबसे पहले आईपीओ की ओपनिंग डेट, तो ये है 14 जुलाई 2021, यानी कि 14 जुलाई से आईपीओ पे हम अप्लाई कर सकते हैं। और आईपीओ की क्लोजिंग डेट की बात करते हैं तो वह 16 जुलाई 2021, यानी कि हमारे पास 3 दिनों का समय होगा, 14, 15 और 16 का। अगर हम बात करते हैं इशू टाइप की तो यह है book built issue IPO. Face value की बात करते हैं तो जो शेयर का फेस वैल्यू होगा वो एक रुपये प्रति इक्विटी शेयर का होगा। आईपीओ के प्राइस से रिलेटेड या मार्केट लॉट साइज या मिनिमम क्वांटिटी से रिलेटेड अभी कोई जानकारी मार्केट में नहीं आई है। लिस्टिंग की बात करते हैं तो इसकी लिस्टिंग सिर्फ बीएसई पर होगी, यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर होगी, एनएसई पर इसकी लिस्टिंग अभी नहीं होगी। इशू साइज़ की बात करते हैं तो वो है 9,375 करोड़ का इशू होगा, जिसमें से फ्रेश इशू की बात करते हैं तो 9,000 करोड़ के फ्रेश इशू होंगे, जबकि ऑफर फॉर सेल को देखते हैं तो हमें 375 करोड़ का ऑफर फॉर सेल आएगा, यानी कि ओएफएस आएगा। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें अभी जो मेन जानकारी है आईपीओ के प्राइस से रिलेटेड वो मार्केट में उपलब्ध नहीं हुई है और ना ही हमें लॉट साइज़ के संबंध में कोई जानकारी भी मिली है। तो अभी हम इसका सिर्फ टाइम टेबल इसका आगे देख लेते हैं कि हमें कब कब क्या क्या प्रोसीजर को देखना है। तो आईपीओ का ओपनिंग डेट जैसा कि मैंने अभी आपको बता दिया है कि वो 14 जुलाई 2021 है। आईपीओ का क्लोजिंग डेट 16 जुलाई 2021 का है। अब बेसिक ऑफ अलॉटमेंट डेट, यानी कि शेयर का अलॉटमेंट आपको होगा कब, आपके आवेदन करने के बाद आपको कब अलॉट होंगे, तो वो होंगे जुलाई 22 को। अच्छा, जिनको अलॉट हो जाते हैं तो उनके लिए काफ़ी अच्छा है, और जिनको अलॉट नहीं होते हैं उनके पैसे रिफंड कब होंगे, तो वो इनिशिएशन ऑफ रिफंड का प्रोसेस जुलाई 23 का है। अब अगर हम बात करते हैं credit of shares to demat account, जिनको शेयर अलॉट हो जाते हैं उनके डीमैट में क्रेडिट किस डेट को होना है, तो वो है 26 जुलाई 2021, यानी कि 26 तारीख को उनके डीमैट में क्रेडिट हो जाएंगे। अब बात करते हैं अगर आईपीओ की लिस्टिंग डेट की, तो वह 27 जुलाई 2021, 27 जुलाई से मार्केट में जो है शेयर है वो ट्रेड करने लगेगा। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी कंपनी के फाइनेंशियल्स से रिलेटेड, तो सबसे पहले देख लेते हैं हम टोटल एसेट्स को। तो मार्च 18 में 13,744 मिलियन के एसेट्स थे, जो कि मार्च 19 में 34,128 मिलियन के हो गए। मार्च 20 में ये 29,003 मिलियन के हो गए और दिसंबर 20 तक ये 69,883 मिलियन के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें 18 से 19 में एसेट्स बढ़ते हुए नजर आए हैं, 19 से 20 में एसेट्स में कमी आई है, लेकिन मार्च से लेकर दिसंबर तक के आंकड़ों में हमें एसेट्स में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम रेवेन्यू को देख लेते हैं तो मार्च 18 में 4,870 मिलियन के रेवेन्यू थे, जो कि मार्च 19 में 13,977 मिलियन के हो गए। मार्च 20 में ये 27,427 मिलियन के हुए और दिसंबर 20 में ये 13,676 मिलियन के हुए। तो यहाँ पर हमें मार्च 18 से मार्च 19, मार्च 20 में लगातार हमें रेवेन्यू बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर हम मार्च से लेकर दिसंबर तक के आंकड़े देखें तो यहाँ भी हमें काफ़ी अच्छे रेवेन्यू दिखाई दे रहे हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी कि नेट प्रॉफिट की, तो मार्च 18 में कंपनी लॉस में थी एक हज़ार उनहत्तर मिलियन के, जो कि मार्च उन्नीस में दस हज़ार एक सौ दो मिलियन के लॉस हुए। मार्च बीस में ये तेईस हज़ार आठ सौ छप्पन मिलियन के लॉस हुए। तो यहाँ पर कंपनी लगातार लॉस में नज़र आ रही है। धन्यवाद।